अभी कुछ ही दिनों में रक्षाबंधन आने वाला है। मिठाइयाँ तो हम हर बार बनाते हैं। सोचा आज एक ऐसा केक बनाते हैं जिसमें ना ही अंडे का इस्तेमाल किया गया है, ना ही अवन का। और ये इतना जितना देख सकते हैं दिखने में कितना बढ़िया और सुंदर लग रहा है, उतना ये टेस्ट में भी बहुत बढ़िया है। मैंने तो इसे खा लिया क्योंकि मुझे आपके साथ शेयर करना था, तो मैं हर फेस्टिवल से पहले ही आपके साथ कुछ ना कुछ ऐसी रेसिपी शेयर करती हूँ जो आप उस दिन बनाएँ, फैमिली को भी खुश करें। और आप देख सकते हैं कितना ये सुंदर केक है और बिना अंडे बिना अवन का है। काफ़ी कम समय में आप ये बना लेंगे और काफ़ी सिंपल भी है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि बिना अवन के है तो सबसे पहले देखिए कोई भी बर्तन ले ले या कढ़ाई ले ले, इसके अंदर नमक डाल दे और छोटी सी रिंग रख दे। अब गैस को ऑन कर लेना है, ये बर्तन रख देना है ढककर बिल्कुल धीमी आंच पर। इसे आपको 10 मिनट के लिए गर्म होने देना है। जब तक हम बैटर बना लेंगे केक के लिए। देखिए एक बाउल ले ले, इसके अंदर डालें आधी कटोरी दही और एक चौथाई कटोरी तेल। तेल जैसे कि सरसों का हो गया, ऐसा आपको कोई भी फ्लेवर वाला नहीं लेना है, नॉर्मल वेजिटेबल ऑयल लीजिए और दही ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए। दोनों को आपको अच्छे से मिला लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दही और तेल को मिला लिया है। अब इसके ऊपर एक छन्नी रख देंगे, पतली जाली वाली छन्नी रखें और इसमें देखिए ये आपको एक कटोरी मैदा और आधी कटोरी पिसी हुई चीनी यानी कि पाउडर शुगर जिसे कहते हैं, बस चीनी को आपको लेना है, मिक्सर जार में डालकर पीस ले। छानने के बाद देखिए एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा और एक चौथाई चम्मच बेकिंग पाउडर। जब भी आप कोई भी केक बनाए ना, उसमें जैसे कि ड्राई इंग्रेडिएंट्स जो भी हो गए ना, उसे हमेशा छान कर ले ताकि केक जो है आपका अच्छे से राइज होगा। देखिए सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से छान लिया है। अब इन सबको हम मिक्स करेंगे। अब थोड़ा सा मिक्स करने के बाद एक कटोरी दूध मैंने डाल दिया है। दूध को मैंने उबाल कर बाहर रख कर ही ठंडा कर लिया था। ऐसा वाला दूध आपको लेना है। देखिए एक कटोरी डाला है, अच्छे से मिक्स किया है। ज़रूरत लग रही है कि थोड़ा सा और डालना है तो आप देख सकते हैं आधी कटोरी दूध मैंने और ऐड कर दिया है और अच्छे से मिलाएंगे। तो जो केक के लिए बैटर है ना, ज़्यादा पतला भी नहीं होता है और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होता है। देखिए इस तरह से रिबन जैसे आप उठाकर नीचे गिराएंगे ना तो रिबन कंसिस्टेंसी में गिरना चाहिए। या फिर आप क्या करें, बैटर के अंदर एट नंबर लिख के देखिए, अगर प्रॉपर हो रहा है समझ लीजिए आपका बैटर सही है। एक से दो ड्रॉप वेनिला एसेंस के डाल देंगे, है तो डाले वरना कोई बात नहीं, अच्छे से मिला ले। और अब हम ले लेंगे केक टिन। तो यहाँ पर देखिए कोई भी शेप का आप ले सकते हैं, मैंने ये स्टील का डब्बा ले लिया है, आप कोई भी टिन ले सकते हैं। इस पर थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और इसकी साइज़ का बटर पेपर कट करके रख देंगे। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं तो आप मैदा भी छिड़क सकते हैं। तैयार किए हुए टिन में ये बैटर को डाल देना है और बैटर को डालने के बाद देखिए थोड़ा सा टैप टैप करना है ताकि एयर बबल्स निकल जाए। ये बर्तन को या फिर कढ़ाई को गर्म होते दस मिनट हो गए हैं तो ढक्कन को हटा लेंगे, इसे रख देंगे और ढककर धीमी आंच पर 30 से 35 मिनट तक बेक करेंगे। पर गैस की फ्लेम बिल्कुल लो होनी चाहिए। 30 से 35 मिनट हो गए, चलिए इसे चेक कर लेते अच्छे से हो गया। पाँच मिनट ऊपर नीचे हो सकता है, डिपेंड करता है आपके बर्तन यानी कि कढ़ाई के ऊपर।
और गैस के ऊपर तो चेक करते रहिएगा। अब इसे बाहर रख कर अच्छे से ठंडा कर लेना है, गरम गरम ना निकाले। जब तक वो ठंडा हो रहा है हम विप क्रीम को विप कर लेंगे। ये मैंने दो कप जितनी विपिंग क्रीम ले ली है, इसे हम स्टीफ पिक्स आने तक करेंगे। आप इसे ब्लेंडर से भी कर सकते हैं, इलेक्ट्रिक बीटर से भी कर सकते हैं। देखिए इस तरह से होनी चाहिए, बिल्कुल भी बाउल से नीचे नहीं गिर रही है। बस ऐसे ही हमको विपिंग क्रीम चाहिए। अब यहाँ पर केक अच्छे से ठंडा हो गया है तो बस इसे हम निकाल लेंगे। जब एकदम ठंडा हो जाए उसके बाद ही केक को निकालें, नहीं तो क्या होता है काफ़ी बार टूट सकता है या नहीं भी निकल सकता है। देखिए केक अच्छे से कितना स्पंजी हुआ है। बस अब इसे हम कट कर लेंगे। तो आप इसकी जितनी चाहे लेयर्स कट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर ना देखिए इस तरह से इसको मैं तीन लेयर्स में कट कर रही हूँ। सबसे पहले आप देख सकते हैं मैंने ऊपर का थोड़ा सा कट कर लिया है और यहाँ पर देखिए मैं इसके तीन लेयर्स कट कर रही हूँ। आप चाहें ना तो चार लेयर भी कर सकते हैं, दो भी कर सकते हैं और नाइफ से भी कट कर सकते हैं और धागे से भी कर सकते हैं। देखिए तीन लेयर में मैंने इसे कट कर लिया। अब एक लेयर को लेंगे, इसके ऊपर हम शुगर सिरप लगाएंगे। आधी कटोरी में दो चम्मच पीसी हुई चीनी मिला ले तो आपका शुगर सिरप तैयार हो जाएगा। अच्छे से ये लगाने के बाद जो हमने विप क्रीम विप करके रखी थी वो पूरी लेयर पर लगा लेनी है। देख सकते हैं अच्छे से लगा ली है। अब यहाँ पर इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ स्ट्रॉबेरी क्रश। आप कोई भी क्रश डाल सकते हैं और अगर आपके पास नहीं है तो ना डालें। स्ट्रॉबेरी क्रश डालने के बाद थोड़ा सा इस तरह से इसे स्प्रेड कर लेंगे नाइफ़ की मदद से। उसके बाद कलरफुल टूटी फ्रूटीज़ डालेंगे और इसके ऊपर एक और लेयर रखेंगे। देखिए और लेयर रखने के बाद अब केक को हम पूरा कवर कर लेंगे। जैसे कि मैंने आपको कहा कि आप दो लेयर, तीन लेयर जैसा चाहे आप केक की जितनी लेयर बनाना चाहते हैं उतनी आप कर सकते हैं। मैं दो लेयर का ही कर रही हूँ, भले ही मैंने तीन लेयर कट की थी पर मैं आज दो का ही बना रही हूँ। अब पूरे केक को हम ये वाइट कलर की विपिंग क्रीम से अच्छे से कवर कर लेंगे। देख सकते हैं विपिंग क्रीम भी एकदम अच्छे से हुई है और केक भी ना आप देखिए वो स्ट्रॉबेरी क्रश या फिर और भी कोई भी क्रश आप डाल सकते हैं जो आपको फ्लेवर पसंद है, पाइनएप्पल या मैंगो। बस देखिए अब ये कोई भी हार्ड कार्ड से या स्क्रेपर की मदद से इसे अच्छे से कर लीजिए ताकि एक अच्छी फिनिशिंग आ जाए केक के ऊपर। अब हम राखी बनाएंगे तो कोई भी विपिंग क्रीम कलरफुल का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बस सिंपल सी जेम्स ले लीजिए। ये देखिए मार्केट में काफ़ी आसानी से ये मिल जाती है, कलरफुल जेम्स ले लेनी है। और ये देखिए राखी का जो बीच वाला पार्ट होता है ना, बस इस तरह से बना लेना है। और उसके बाद मैंने थोड़ी सी विपिंग क्रीम थी ना, उसमें मैंने रेड फूड कलर मिला लिया था। आप कोई भी कलर की देखिए इस तरह से इसका जो राखी का जो धागा होता है बस उस तरह से इसे बना लेना है और इसके कॉर्नर्स को भी इस तरह से कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से मैंने ये राखी बना ली और देखिए लग रहा भी है। और यहाँ पर मैं लिख रही हूँ मेरे भाई के लिए मैं बना रही हूँ, तो देखिए मैंने इस तरह से भाई लिख दिया है। आप चाहे तो रक्षाबंधन या जो भी आपको डेकोरेशन सही लगता है ना वो आप कर सकते हैं। देखिए इस तरह से करने के बाद ना मैं थोड़े से साइड्स है ना इसकी जो बॉर्डर्स है उस पर देखिए डॉट्स कर रही हूँ और यहाँ पर दोनों तरफ़ से मैंने कर लिया ताकि केक को पूरा कवर हो जाए और अच्छा भी लिखे, लगे दिखने में। और यहाँ पर एक हार्ट बना दिया है। तो यहाँ पर देखिए एकदम सिंपल सा, बहुत ही बढ़िया सा रक्षाबंधन के लिए केक तैयार। आपने देखा कितना सिंपल डेकोरेशन है और सच्ची में ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। बिना अंडे के है, बिना ओवन के, बिना कंडेंस मिल्क के है। तो घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए और व्हिपिंग क्रीम आपको मार्केट में काफ़ी आसानी से मिल जाएगी। तो इस रक्षाबंधन पर मिठाइयाँ तो ज़रूर बनाएँ, ज़रूर लाएँ घर पर पर ये केक भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। घर पे सभी को पसंद आएगा, ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स बताएँ कैसी लगी रेसिपी। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.